हेलो फ्रेंड्स, आपका अपने यूट्यूब चैनल Job Adda में स्वागत है। यहाँ पर आज फिर से मैं एक न्यू वैकेंसी के साथ आ चुका हूँ। तो मारुति सुजुकी TW का जो है वैकेंसी आ चुकी है। तो अगर आप भी maruti suzuki TW का ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करना चाहते हैं तो आज मैं इसी के बारे में यहाँ पर बात करने वाला हूँ और यहाँ पर आप लोगों को बताने वाला हूँ कि आप इसका फॉर्म कैसे फिलअप कर सकते हैं। और एक चीज़ यहाँ पर मैं बता देना चाहता हूँ कि पहले के अनुसार से जो है अब फॉर्म भी फिलअप करना बहुत ही आसान हो चुका है, क्योंकि मारुति सुजुकी अपने साइट में जो है बहुत सारे चेंजेज किए हुए हैं। पहले के अनुसार से अब बहुत ही इजी है। तो यहाँ पर आप लोगों को कौन-कौन से चेंजेज हुए हैं साइट में वो भी देखने को यहाँ पर मिलेगी इस वीडियो में। आप लोगों को मैं सारी चीज़ें बताऊँगा। तो यहाँ पर आप लोगों को मैं बता दूँ कि पहले जो है डॉक्यूमेंट्स भी बहुत सारे कैंडिडेट को जो है अपलोड करने में दिक्कत होती थी, तो वो सब भी यहाँ पर हटा दिया गया है। तो यहाँ पर आप लोगों को बहुत ही आसानी से फॉर्म भी फिलअप कर सकते हैं आप। पहले जो था वो डॉक्यूमेंट भी बहुत सारे कैंडिडेट को जो है अपलोड करने में दिक्कत होती थी, इसके कारण वो अपने फ़ोन से फॉर्म को फिलअप नहीं कर पाते थे। तो यहाँ पर अब वो सब सारी चीज़ें हटा दी गई है। आप अपने ही फ़ोन से आप घर बैठे ऑनलाइन कर सकते हैं। और कैसे कर सकते हैं तो आप लोगों को इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप मैं बताया हूँ। और यहाँ पर कौन-कौन से चेंजेज आए हैं और यहाँ पर आप लोगों को इस कंपनी में कौन-कौन सी फैसिलिटी दी जा रही है, तो आप लोगों को सारी चीज़ें इस वीडियो में देखने को मिलेगी। तो आप इस वीडियो के अंत तक बने रहिए। और अगर आप लोग पहली बार हमारे चैनल पे विजिट किए हैं तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन घंटी को भी प्रेस कर दें, ताकि ऐसे ही हर एक एक नई वीडियो का अपडेट सबसे पहले आप लोगों को मिले। तो चलिए आप लोगों को फ़ोन के स्क्रीन पर ले चलता हूं और आप लोगों को यहां पर स्टेप बाय स्टेप फॉर्म भी फिलअप करके बताता हूं।
आप लोगों को सबसे पहले गूगल क्रोम ओपन करना है। उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं थ्री डॉट, आप लोगों को इस पर क्लिक करके यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि डेस्कटॉप साइट, तो आप लोगों को इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपका फ़ोन ये डेस्कटॉप साइट में आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को सर्च बार में सर्च कर लेना है W W dot Maruti Suzuki dot in. तो यहाँ पर मैं सर्च कर लेता हूँ। तो यहाँ पर जैसे कि देख पा रहे हैं कि मारुति सुजुकी डॉट कॉम, तो आप लोगों को ये सर्च करना है। उसके बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आप कॉर्नर में जैसे कि देख पा रहे हैं कि तो आप लोगों को कॉर्नर वाले पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि कॉरपोरेट, तो आप लोगों को इस पर क्लिक करना है। कॉरपोरेट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि कैरियर, तो कैरियर वाले ऑप्शन पे आप लोगों को जो कि थर्ड नंबर पे देखने को मिल रही है उस पर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है। उसके बाद यहाँ पर आप लोग जैसे कि देख पा रहे हैं कि फर्स्ट नंबर में आप लोगों को फ्रेशर है। उसके बाद यहाँ पर फोर्थ नंबर में देख पा रहे हैं वर्कमैन हायरिंग ITI। उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को एक्सप्लोर नाउ पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर देख पा रहे हैं कि अप्रेंटिसशिप और यहाँ पर देख पा रहे हैं कि टेम्प्रोरी वर्कमैन, तो यहाँ पर टेम्प्रोरी वर्कमैन पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को अप्लाई नाउ नीचे में देखने को मिल रही है, तो आप लोगों को अप्लाई नाउ यहाँ पर जैसे कि आप देख पा रहे हैं, तो आप लोगों को अप्लाई नाउ पे क्लिक करना है।
आप जैसे ही अप्लाई नाउ पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने यहाँ पर जैसे कि देख पा रहे हैं कि detail and process, eligibility criteria और इम्पोर्टेंट नोट्स और रजिस्ट्रेशन प्रोसेस। तो यहाँ पर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया हम देख पा रहे हैं कि एज बिटवीन 18 से 26 ईयर्स रखा गया है और यहाँ पर देख पा रहे हैं कि qualification ITI pass out candidates इसका फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। आईटीआई काउंसिल यहाँ पर देख पा रहे हैं कि एनसीवीटी या एससीवीटी से अगर आप पास हैं तो ही आप इसका फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट नोट्स की बात करें तो लास्ट डेट टू अप्लाई यहाँ पर देख पा रहे हैं कि सितंबर 2021 12 AM तक आप इसका फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पर देख पा रहे हैं कि ऑनलाइन टेस्ट होगा, टेक्निकल एप्टीट्यूड एंड बिहेवियर्स और पर्सनल इंटरव्यू लिया जाएगा। और अगर आप इसका फॉर्म फिलअप करते हैं तो ही आप इस इंटरव्यू में भाग ले सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर रजिस्ट्रेशन प्रोसेस की बात करें तो स्टेप वन में जो है आप लोगों को click on process button and provides primary mobile number पर आप लोगों को अपना मोबाइल नंबर फिलअप करना है। उसके बाद सेकेंड में validate mobile number with the OTP send to you on mobile numbers. तो यहाँ पर आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा। उसके बाद थर्ड स्टेप में fill in your relevant detail and preference. तो यहाँ पर आप लोगों को ये तीन स्टेप में पूरा जो है कंप्लीट फॉर्म फिलअप होगा। उसके बाद आगे देख पा रहे हैं कि प्रोसीड, तो आप लोगों को जो है प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। और देख पा रहे हैं कि रजिस्ट्रेशन फॉर टी डब्ल्यू और यहाँ पर रजिस्ट्रेशन फॉर्म ये ओपन हो चुका है। लोगों को यहाँ पर कैटेगरी में देख पा रहे हैं कि टी डब्ल्यू सेलेक्ट मिल रहा है। उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को मोबाइल नंबर फिलअप करना है। तो चलिए यहाँ पर मैं मोबाइल नंबर अपना फिलअप कर लेता हूँ। मोबाइल नंबर फिलअप करने के बाद यहाँ पर सेंड ओ टी पी पे आप लोगों को क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप जैसे कि देख पा रहे हैं कि ओटीपी मेरा आ चुका है। तो यहाँ तो आप जिस मोबाइल नंबर को यहाँ पर फिलअप करेंगे उस पर एक ओटीपी आएगा, उसे यहाँ पर फिलअप करना है। उसके बाद आगे देख पा रहे हैं कि प्रोफेशनल इंफॉर्मेशन, व्यक्तिगत विवरण। तो यहाँ पर आप अपना फर्स्ट नेम फिलअप करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आगे मिडिल नेम फिलअप करेंगे, लास्ट नेम, उसके बाद जेंडर यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे, उसके बाद डेट ऑफ बर्थ, उसके बाद उम्र, फादर्स नेम, उसके बाद यहाँ पर देख पा रहे हैं प्रेजेंट एड्रेस, तो वर्तमान पता यहाँ पर फिलअप करेंगे। उसके बाद स्ट्रीट, विलेज, गली, गांव का यहाँ पर आप अपना नाम फिलअप करेंगे। यहाँ पर आप अपना स्टेट सेलेक्ट करेंगे, डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करेंगे, पिन कोड यहाँ फिलअप करेंगे। अगर आपका प्रेजेंट और परमानेंट एड्रेस दोनों सेम है तो आप सेम एज एबव पे क्लिक करेंगे। तो आपका ये जो है सारा फॉर्म यहाँ पर फिलअप हो जाएगा जो आप प्रेजेंट एड्रेस में फिलअप करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको कैटेगरी में चूज कर लेना है, आप एस सी, एस टी या ओ बी सी हैं। उसके बाद यहाँ पर डोमिसाइल आपका कौन सा स्टेट से है, आप जिस स्टेट से होंगे। उसके बाद यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना। उसके बाद मैरिटल स्टेटस, यहाँ पर आप सिंगल हैं या फिर आप मैरिड हैं, तो यहाँ पर मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पर अल्टरनेट मोबाइल नंबर, आप यहाँ पर जैसे कि देख पा रहे हैं कि जितने भी स्टार मार्क वाले हैं वो जो है यहाँ पर आप लोगों को फिल करना कंपलसरी है। और यहाँ पर जितने भी स्टार मार्क वाले नहीं है उसे आप फिल कर सकते हैं या फिर आप छोड़ भी सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर देख पा रहे हैं कि मोबाइल नंबर जो है यहाँ पर स्टार मार्क है, तो आपको ये कंपलसरी है देना। और अल्टरनेटिव मोबाइल नंबर यहाँ पर वैकल्पिक मोबाइल नंबर आप दे भी सकते हैं या फिर छोड़ भी सकते हैं।
उसके बाद ईमेल आईडी यहाँ पर कंपलसरी है। उसके बाद ब्लड ग्रुप आप दे सकते हैं या फिर आप इसे छोड़ सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि आधार नंबर कंपलसरी है देना, पैन कार्ड यहाँ पर फिलअप करना है। उसके बाद शैक्षणिक योग्यता आप अपना दसवां का जो है यहाँ पर आपको सारा चीज़ फिलअप करना होगा, ये कंपलसरी है। कॉलेज या विश्वविद्यालय का नाम फिलअप करें। उसके बाद यहाँ पर जो है आप रेगुलर थे तो यहाँ पर आप इसे सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आप कब एडमिशन लिए थे टेंथ में तो यहाँ से आप सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर मंथ एंड ईयर उत्तीर्ण, तो यहाँ पर आप कब पास किए थे टेंथ तो यहाँ पर फिलअप करना। उसके बाद परसेंटेज कितना था तो यहाँ पर मैं परसेंटेज फिलअप कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पर बारहवीं का जो है यहाँ पर कंपलसरी नहीं है, आप अगर बारहवीं किए हुए हैं तो आप इसे फिलअप करेंगे, अन्यथा आप इसे छोड़ सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर देख पा रहे कि एनी अदर ग्रेजुएशन अगर किए हुए हैं तो आप इसे फिलअप करें, अन्यथा ये भी कंपलसरी नहीं है। उसके बाद आईटीआई डिटेल यहाँ पर कंपलसरी है, तो यहाँ पर आप आईटीआई का ऑल डिटेल्स फिलअप करेंगे, जैसे कि आईटीआई का नाम। उसके बाद लोकेशन, आप अपना आईटीआई का यहाँ पर लोकेशन फिलअप करेंगे कि आपका आईटीआई कहाँ पर है, आईटीआई टाइप गवर्नमेंट है या फिर प्राइवेट है। उसके बाद आपका कौन सा ट्रेड्स था, तो यहाँ से आप अपना जो है ट्रेड्स फिलअप कर लेंगे, तो यहाँ पर सारा ट्रेड्स आप लोगों को देखने को मिल जाएगी। उसके बाद जो है यहाँ पर आप एडमिशन कब लिए हुए थे इसमें, तो यहाँ पर आप जब इसमें एडमिशन लिए होंगे तो यहाँ पर आप सेलेक्ट करेंगे। आप उत्तीर्ण कब किए थे आईटीआई वो यहाँ पर सेलेक्ट करना। उसके बाद यहाँ पर सर्टिफाइड आपका जो है यहाँ पर एनसीवीटी से किए थे या फिर एससीवीटी से, तो यहाँ पर आप लोग इसे सेलेक्ट करेंगे। आईटीआई में परसेंटेज कितना था, तो यहाँ से आप परसेंटेज सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद अगर आप अप्रेंटिसशिप किए हुए हैं तो आप इसे सेलेक्ट करेंगे। यस एक्सपीरियंस अगर आपके पास है तो यस करेंगे, अन्यथा आप छोड़ सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर देख पा रहे हैं कि फैमिली डिटेल्स, फादर्स नेम यहाँ पर फिलअप करना है, जैसे कि देख पा रही है ये कंपलसरी होगा आप लोगों के लिए। तो यहाँ से मैं फादर्स नेम फिलअप कर लेता हूँ। फादर्स नेम फिलअप करने के बाद यहाँ पर उम्र फिलअप करेंगे। उसके बाद आपके पिताजी क्या करते हैं, व्यवसाय क्या है, तो यहाँ से आप फिलअप करेंगे। तो यहाँ पर आप अपना व्यवसाय फिलअप कर लेंगे। उसके बाद आपके पिताजी का एनुअल इनकम कितना है, तो यहाँ से आप इनकम सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद मदर डिटेल्स, आपके माताजी का नाम क्या है, तो यहाँ पर आप जो है सेलेक्ट कर लेंगे। तो सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर मैं नाम भी फिलअप कर देता हूँ। उसके बाद व्यवसाय, आपके माताजी क्या करते हैं, एनुअल इनकम क्या है। उसके बाद ब्रदर डिटेल्स, तो आप इसे फिलअप कर सकते हैं या फिर छोड़ सकते हैं, ये कंपलसरी नहीं है। उसके बाद यहाँ पर आगे सिस्टर डिटेल्स है, आप इसे भी फिलअप करेंगे, अन्यथा आप इसे छोड़ भी सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आप स्क्रॉल डाउन करके नीचे आते हैं तो यहाँ कंपलसरी नहीं है, अगर आप फिलअप करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। और एनुअल इनकम में जो है वो आप एक लाख से कम फिलअप करेंगे, जैसे कि एटी फाइव थाउजेंड या फिर एटी थाउजेंड, सेवेंटी थाउजेंड या सेवेंटी फाइव थाउजेंड। उसके बाद यहाँ पर जो है ऑक्यूपेशन आप जो है वो क्या करते हैं तो आप इसे फिलअप करेंगे, अन्यथा आप छोड़ सकते हैं। उसके बाद अदर इंफॉर्मेशन, तो आप लोगों को जो है ये फिलअप करना अनिवार्य होगा।
तो यहाँ पर देख पा रहे हैं कि कंप्यूटर नॉलेज, अगर आपके पास कंप्यूटर ज्ञान है, एम एस वर्ड या एम एस एक्सेल या इंटरनेट या बेसिक चीज़ें जानते हैं तो आप यहाँ पर आप इसे सेलेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर मैं एम एस वर्ड जानता हूँ, एम एस एक्सेल जानता हूँ, इंटरनेट ये सब जानता हूँ, बेसिक नॉलेज भी है, तो मैं इसे यस कर लिया। उसके बाद यहाँ पर देख पा रहे हैं कि क्या आप विकलांग हैं, अगर आप हैं तो यस, अन्यथा आप नो पर क्लिक करेंगे। और आगे देख पा रहे हैं कि अगर हाँ तो विवरण दीजिए, तो अगर आप यस करते हैं तो आप लोगों को यहाँ पर विवरण देना होगा कि आपको क्या हुआ है। उसके बाद आगे देख पा रहे हैं कि क्या आप चार पहिए वाला गाड़ी चलाना जानते हैं, अगर आप जानते हैं तो यस करेंगे, अन्यथा आप नो करेंगे। अगर आप यस करते हैं तो यहाँ पर आप लोगों को ड्राइविंग लाइसेंस भी नंबर दे देना है। उसके बाद आगे देख पा रहे हैं कि अपने प्रमुख पिछली बीमारी सर्जरी का विवरण प्रदान करें जिसके लिए अस्पताल में भर्ती या लंबे समय के उपचार के लिए आवश्यकता रही हो। तो यहाँ पर मैं नो कर देता हूँ, तो यहाँ पर आप लोगों को नो कर देना है। उसके बाद यहाँ पर देख पा रहे हैं कि कभी आपको जो है स्वास्थ्य की त्रुटि से अयोग्य घोषित किया गया है, उसका विवरण दे तो नहीं, तो यहाँ पर मैं नो कर देता हूँ। उसके बाद देख पा रहे हैं कि क्या आपने उसके बाद देख पा रहे हैं कि क्या आपने पहले इस कंपनी में आवेदन किया है, यदि हाँ तो कब और कहाँ। तो अगर आप इस कंपनी का फॉर्म भी फिलअप किए हैं तो आप यहाँ पर आ, ये देंगे कि आप कब किए थे और कहाँ के लिए किए थे। अगर आप नहीं किए हैं तो यहाँ पर आप नो सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर बोला जा रहा है कि क्या, उसके बाद बोला जा रहा है क्या आपने पहले कभी मारुति सुजुकी एसएमजी में काम किया है, यदि हाँ तो उसका विवरण दीजिए। तो अगर आप इस पर क्लिक करते हैं, टिक करते हैं तो आप लोगों को विवरण देना होगा कि आप कहाँ पर काम किए थे, अगर नहीं तो आप इसे ऐसे ही छोड़ दें। उसके बाद यहाँ पर देख पा रहे हैं कि यदि आप जो है मारुति सुजुकी कंपनी में किसी को पहले से जानते हैं तो उस व्यक्ति का विवरण दीजिए। अगर आप जानते हैं तो ही आप इस बॉक्स पे क्लिक करेंगे, अन्यथा आप इस बॉक्स को खाली छोड़ देंगे। उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को जो है फ़ोटो अपलोड करना है, जो कि जेपीजी वो भी मैक्सिमम दो एमबी तक आप अपलोड कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर देख पा रहे हैं कोविड नाइन्टीन पहले हुआ है, अगर हुआ है तो यहाँ से आप यस करेंगे, अन्यथा आप नो करेंगे। उसके बाद यहाँ पर बोला जा रहा है क्या आप वैक्सीन ले चुके हैं, अगर आप ले चुके हैं तो यस करें, अन्यथा आप यहाँ पर नोट डन पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर मैं वैक्सीन ले चुका हूँ तो ये डन कर देता हूँ। यहाँ से मैं फ़ोटो अपलोड कर लेता हूँ। फ़ोटो यहाँ पर जैसे कि देख पा रहे हैं कि मेरा जो है अपलोड हो चुका है। उसके बाद यहाँ पर वैक्सीन का नेम क्या था, आप कौन सा वैक्सीन लिए, तो मैं कोविशील्ड लिया हूँ। उसके बाद फर्स्ट डोज कब लिए थे, तो यहाँ पर आप लोगों को फर्स्ट डोज क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पर मैं जो है मार्च में लिया था, तो यहाँ पर मैं मार्च पे क्लिक कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पर डेट आप डाल लेंगे जिस तारीख में आप लिए होंगे। उसके बाद अगर आप सेकेंड डोज लिए हैं तो सेकेंड डोज का यहाँ पर डेट डालेंगे। उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को जो है लास्ट में जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि सबमिट का बटन दिया हुआ है, तो सारी चीज़ें फिलअप करने के बाद आप सबमिट पे क्लिक करेंगे। तो चलिए यहाँ पर मैं सारी चीज़ें फिलअप कर लेता हूँ।
जैसे कि देख पा रहे हैं कि यहाँ पर जो जो कंपलसरी था वो यहाँ पर मैं सारी चीज़ें यहाँ पर फिलअप कर लिया हूँ। तो इस तरह से आप भी अपना फॉर्म जो है कम्प्लीटली फिलअप करेंगे।
और उसके बाद यहाँ पर आप लोग जैसे कि देख पा रहे हैं कि लास्ट में जो है सबमिट का बटन दिया हुआ है, तो आप लोग सबमिट के बटन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर जैसे कि देख पा रहे हैं कि आप जैसे ही सबमिट के बटन पे क्लिक करेंगे तो आपका ये जो है फॉर्म इस तरह से जो है सबमिट हो जाएगा और आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं कि पहले जो है वो कैरियर कुछ करके आता था, लेकिन अब जो है यहाँ पर विजन इंडिया करके आ रहा है। उसके बाद देख पा रहे कि thank you कि register had been submit successfully, तो आपका ये फॉर्म जो है वो सबमिट हो चुका है कम्प्लीटली। उसके बाद यहाँ पर देख पा रहे हैं कि आपका जो है ये रजिस्ट्रेशन मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पर ये मैसेज चला गया है। तो अगर आप लोग यहाँ पर जैसे कि मैं दिखा देता हूँ कि आप लोगों को ईमेल आईडी पर यहाँ पर देख पा रहे हैं कि मेरा आ चुका है मैसेज कि ये फॉर्म मेरा सबमिट हो चुका है। तो यहाँ पर जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि मेरा रजिस्ट्रेशन नंबर, रजिस्ट्रेशन अपडेट और कैटेगरीज और यहाँ पर नाम और यहाँ पर father's name, date of birth, यहाँ पर कम्प्लीटली ये सब सारी चीज़ें आ चुकी है। तो आप लोगों को कम्प्लीटली फॉर्म फिलअप करने के बाद आपका ईमेल और मैसेज जो भी मोबाइल नंबर किए होंगे उस पर चला आएगा। जैसे आप भी अपना फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, आप लोगों को कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। फ़ोन से ही कम्प्लीटली ऐसे आप फॉर्म को फिलअप करेंगे। कहीं पर आप लोगों को दिक्कत हो, अगर आप लोगों का सुझाव हो और अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा हो तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आप लोग अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब भी कर ले, साथ ही बेल आइकन घंटी को भी प्रेस कर दें ताकि ऐसे ही हर एक एक न्यू वीडियो का अपडेट आप लोगों को मिलता रहे। तो चलिए मिलते हैं ऐसे एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।